क्या है कहानी फिल्मी द केरला स्टोरी की, पर्दे पर उतरी एक दर्द भरी सच्चाई। विशेष प्रीमियर में इस मूवी को देखने के बाद इतना कहा जा सकता है कि यह भले ही कश्मीर फाइल्स जैसी कमाई ना कर पाए, लेकिन इंडस्ट्री में द केरला स्टोरी देश का जो माहौल है और नई पीढ़ी की देश के मुद्दों को लेकर जो अनभिज्ञता है, उसमें द केरला स्टोरी फिल्म देखने के बाद चर्चा का विषय जरूर बन गई है। ये अलग बात है कि देखने वाला जिस तरह के रुझान वाला होगा उसी तरफ से सोचेगा। कश्मीर फाइल्स फिल्म में बतौर कहानी या डायरेक्शन ऐसा कुछ नहीं था कि उसे फिल्मी दुनिया की बड़ी फिल्मों में रखा जा सके। अगर थी तो केवल हिम्मत, जो अब से पहले किसी फिल्मी हस्ती में नहीं होती थी, कि वो कश्मीर का वह सच दिखा सके जिसके कारण कश्मीर घाटी हिंदू विहीन हो गई। उतनी ही हिम्मत की जरूरत थी द केरला स्टोरी को बनाने में, जिसे सुदीप्तो सेन ने कर दिखाया है। हमारे यहाँ एक ऐसा राजनीतिक नैरेटिव बनाया गया है जिसमें सच भी एक दायरे से बांध दिया गया है। भारत में आतंक और जिहाद को भी फिल्म इंडस्ट्री बचते बचाते ही दिखाती रही है, इस स्पष्टीकरण के साथ कि जो ऐसा कर रहे हैं असल में वो अपने मजहब को बदनाम कर रहे हैं। ऐसे में उस लव जिहाद पर फिल्म बनाना वाकई हिम्मत का ही काम कहा जाएगा, जिसको लेकर कहा जाता रहा है कि यह कुछ लोगों की कल्पना भर है। वीडियो अब तक पसंद आई है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूले। यह आश्चर्य नहीं कि आज से कोई पंद्रह साल पहले लव जिहाद की चर्चा केरल से ही शुरू हुई थी। बाद में ऐसी घटनाओं को जहां गैर मुस्लिम लड़कियों को बहला फुसलाकर या धोखे से इस्लाम कबूल करवा दिया जाता था और निकाह कर लिया जाता था, उसे लव जिहाद कहा जाने लगा। देश भर में ऐसी अनेकों घटनाएं सामने आ चुकी हैं, लेकिन इसे पर्दे पर लाने की शुरुआत उसी केरल से हुई जहां ऐसी घटनाओं का सबसे पहले जिक्र आया था। फिल्म की कहानी है नर्सिंग कॉलेज में पढ़ने वाली ऐसी चार लड़कियों की, जिनमें से दो हिंदू हैं, एक ईसाई और एक मुस्लिम। एक हिंदू लड़की शालिनी, जिनका किरदार निभा रही adah sharma के पिता नहीं है। उसका घर कासरगोड शहर जहां कॉलेज है वहां से दूर है, सो वो हफ्ते के अंत में घर नहीं जा पाती। दूसरी लड़की है गीतांजलि सिद्धि इदनानी, जिसके पिता कम्युनिस्ट हैं। वो धर्म को अफीम समझते हैं। ये दोनों ही लड़कियां अपने धर्म के बारे में ज़्यादा नहीं जानती। ईसाई लड़की निमा योगिता बिहानी जरूर अपना धार्मिक रीति रिवाज अपनाती हैं। ऐसे में चौथी लड़की आसिफा सोनिया बलानी I S I S के लिए काम कर रहे एक मौलवी व उसके गैंग के संपर्क में हैं। वह केरल की लड़कियों को लव जिहाद में फंसाकर उनका धर्मांतरण करवाकर उन्हें सीरिया भेजने के एजेंडे में लगी होती है। धीरे धीरे वह इन तीनों लड़कियों को अपने दो मुस्लिम युवा साथियों के जरिए जाल में फंसाती है। ईसाई लड़की ही बच पाती है, जबकि शालिनी उनमें से एक लड़के से प्रेग्नेंट हो जाती है, तो फातिमा बनकर उसे किसी और से शादी करके सीरिया जाना पड़ता है।
जबकि दूसरी लड़की गीतांजलि इनकार करती है तो उसके निजी वीडियो वायरल कर दिए जाते हैं। ईसाई लड़की की ड्रिंक में ड्रग्स मिलाकर उसके साथ गैंगरेप किया जाता है। कहानी की मूल किरदार शालिनी को केंद्र में रखकर फिल्म को आगे बढ़ाया जाता है और कैसे वो सीरिया से बचकर वापस आ पाती है और इस पूरे एजेंडे का दुनिया के सामने खुलासा कर पाती है। इसी को एक नहीं बल्कि दो दो समानांतर चल रहे फ्लैशबैक्स के जरिए सुदीप्तो सेन ने सावधानी से फिल्माया है। ऐसे में सस्पेंस ना होने के बावजूद हॉल में पिन ड्रॉप साइलेंस बना रहता है। फिल्म में चूंकि कुछ लड़कियों की सच्ची कहानी है, सो बाद में उनकी पहचान छुपाकर उनके बयान भी दिखाए गए हैं, वरना बहुतों को कई बातें इस मूवी की आसानी से हजम नहीं होंगी। कैसे हिंदू और ईसाई धर्म के देवताओं की बुराई करके इस्लाम के अल्लाह की तारीफ की जाती है, कैसे दोजख का खौफ दिखाकर मासूम लड़कियों को डराया जाता है, कैसे उन पर हमला करवाकर ये साबित किया जाता है कि तुमने हिजाब नहीं पहना था इसलिए ऐसा हुआ, कैसे हिंदू धर्म की लड़कियों को अपने ही धर्म ग्रंथों, देवी देवताओं का ज्ञान नहीं होता, कैसे केरल में पुलिस और प्रशासन ऐसी शिकायतों पर ध्यान नहीं देता। इस सब को सुदीप्तो सेन ने न केवल बारीकी से बल्कि उससे भी ज़्यादा हिम्मत के साथ इसे अपनी मूवी में पिरोया है। मूवी में adah sharma को छोड़कर कोई बड़ा चेहरा नहीं है। अदा भी 1920, कमांडो जैसी मूवीज के जरिए बस अपनी पहचान ही बना पाई हैं, लेकिन इस मूवी ने उन्हें एक्टिंग करने का बेहतरीन मौका दिया है और वो इसमें खरी भी उतरी हैं। आगरा की सोनिया बलानी आसिफा के रोल में असरदार हैं। पहले भी कई सीरियल्स व फिल्मों में काम कर चुकी हैं। योहिता बिहानी को आपने ऋतिक की विक्रम वेधा में चंदा के रोल में देखा था। उनकी एक स्पीच द केरला स्टोरी में उसी तरह फिल्म में इस्तेमाल हुई है जैसे दर्शन रावल की कश्मीर फाइल्स में ली गई थी। गीतांजलि के रोल में सिद्धि इदनानी के रोल के भी कई शेड्स हैं और वह असर छोड़ती भी हैं। मूवी अफगानिस्तान, पाकिस्तान और केरल की लोकेशंस को अच्छी तरह से शूट करती है। वहां के माहौल और खूबसूरती को भी कैमरे से अच्छे से कैद किया है। कहीं से बनावटी सेट नहीं लगते और ना ही जरूरत से ज़्यादा भव्य लगते हैं। हाँ, केवल मनोरंजन के लिए मूवी देखने वालों को इस मूवी से निराशा हो सकती है। जो बैकग्राउंड म्यूजिक और गाने भी हैं, वो फिल्म की कहानी को आगे बढ़ाने वाले और उसको एक खास टोन में ढालने वाले हैं। हालांकि द केरला स्टोरी के साथ सबसे ज़्यादा नकारात्मक जो बात है वो है इसमें सस्पेंस का ना के बराबर होना। आप जैसा सोचते जाते हैं, मूवी 80 से पिचासी फीसदी वैसी ही है। ऐसे में मूवी लव जिहाद जैसे एक ऐसे विषय की सच्चाई को दिखाती है जो अब तक धार्मिक आवरण के चलते दिखाने की कोई हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था। उसे फिल्म के प्रोड्यूसर और क्रिएटिव डायरेक्टर विपुल शाह की मदद से सुदीप्तो सेन ने दिखाया, इसलिए आप चाहे इस साइड हो या उस साइड, फिल्म को देखना तो बनता है। फिल्म में कम्युनिस्टों या कट्टर इस्लामवादियों पर कटाक्ष भरे कई डायलॉग्स का इस्तेमाल किया गया है, जो राष्ट्रवादियों के सोशल मीडिया पेज पर जल्दी नजर आ सकते हैं। फिल्म में किया बदलाव। विवादों से बचने के लिए सुदीप्तो सेन ने न केवल फिल्म में असली पात्रों से मिलवाया, बल्कि अपने आंकड़ों को कहां से लिया और जिन पर आरोप हैं।
वो कौन कौन है, उनके बारे में भी इशारा किया। पर्दे पर लिखा आता है कि मूवी की नायिका शालिनी को असल जिंदगी में धोखा देने वाला अभी भी केरल के एक शहर के बीच बाजार में पिज्जा शॉप चला रहा है। तो हैरत भी होती है और यही वो हैरत है जो इस मूवी की नया पार लगाने वाली है। The Kerala story review in Hindi. Film the Kerala story एक ऐसी कहानी है जो केरल में हुए धर्म परिवर्तन की सच्ची घटनाओं पर आधारित है। इस फिल्म में एक नर्सिंग कॉलेज की लड़कियों को इस्लाम अपनाने और आईएसआईएस संगठन में शामिल होने के लिए किस तरह से ब्रेन वॉश किया गया ये दर्शाया गया है। भारत में धर्म परिवर्तन कोई नया मुद्दा नहीं है और कई फिल्मों में इस बात को पहले भी दिखाया जा चुका है। बीते कुछ बरसों में प्यार के चलते मजबूर कर धर्म परिवर्तन के सैकड़ों मामले सामने आए हैं, जिसे लव जिहाद लव जिहाद कहा जाता है। इसी तरह साल 2016-18 में केरल में ऐसे हैरान करने वाले कई मामले सामने आए, जिनमें लड़कियों को किसी न किसी वजह से इस्लाम अपनाने के लिए मजबूर किया गया और उन्हें इस्लामिक स्टेट यानी आईएसआईएस आईसिस के लिए तैयार किया गया। फिल्म में सुदीप्तो सेन की रचनात्मक लेखनी ने इस मुद्दे को बहुत ही संवेदनशील ढंग से दर्शाया है। To know everything in details, let's read this The Kerala Story review in Hindi. Kerala Story एक वास्तविक घटना पर आधारित फिल्म है, जो कि केरल में नर्सिंग कॉलेज के चार लड़कियों की कहानी है जिनको केरल में आईसिस के लिए काम करने वाले गिरोह द्वारा बुरी तरह फंसा दिया जाता है। इस फिल्म की कहानी शालिनी उन्नीकृष्णन की गिरफ्तारी से शुरू होती है। शालिनी उन्नीकृष्णन को अफगान सिक्योरिटी फोर्स द्वारा आतंकवाद के आरोप में गिरफ्तार कर लिया जाता है। हालांकि शालिनी बार बार सिक्योरिटी फोर्सेज को ये बताती है कि वह एक पीड़ित है, उसे पूरी प्लानिंग के साथ आतंकवाद के जाल में फंसाया गया है, परंतु इसके बावजूद शालिनी पर किसी को भी विश्वास नहीं होता है और तब फ्लैशबैक में फिल्म की कहानी शालिनी की आपबीती के आधार पर कहानी की शुरू हो जाती है। फ्लैशबैक की कहानी के अनुसार शालिनी नर्सिंग की पढ़ाई के लिए कोची के कासरगोड में एक नर्सिंग स्कूल में एडमिशन लेने के लिए जाती है। वहां शालिनी की मुलाकात आसिफा, गीतांजलि और नीमा नाम की लड़कियों से होती है जो कि शालिनी के रूममेट भी होती हैं। उन चार लड़कियों में शालिनी और गीतांजलि दोनों हिंदू परिवार से होती हैं, जबकि आशिफा मुस्लिम और नीमा कैथोलिक क्रिश्चियन परिवार से होती है। आशिफा जो कि एक मिशन मोड में होती है जिसका अंदाजा उन तीन लड़ियों को नहीं होता है और धीरे धीरे आसिफा शालिनी को अपना पहला टारगेट बनाकर काम अपना काम शुरू करती है। आशिफा एक प्रोफेशनल माइंड वॉशर होती है। ट्रेनिंग की सहायता से वह अपनी तीनों खास बेस्ट फ्रेंड का ब्रेन वॉश करना शुरू करती है। उसके मन में धीरे धीरे यह बात डालना शुरू हो जाती है कि इस्लाम मजहब ही उनके लिए अच्छा है और इस्लाम से अच्छा इस दुनिया में कोई भी मजहब नहीं है और इसीलिए हर किसी व्यक्ति को इस्लाम स्वीकार करना चाहिए और मुस्लिम हो जाना चाहिए। इस प्रकार यह फिल्म एक दुखद कहानी पर आधारित है जो आसिफा के जैसी प्रशिक्षित आतंकवादी द्वारा भोली भाली लड़कियों को अपने चंगुल फंसाकर दर्दनाक परिस्थिति में धकेल देती है।
इन लड़कियों को इस्लाम धर्म के नाम पर धोखे से ब्रेन वॉश किया गया था और फिर उन्हें गर्भवती किया गया था। फिर उन्हें बाहरी देश में भेज दिया गया था जहां उन्हें वहां के निरंतर आश्रय केंद्रों में रखा गया था। फिल्म ने ये भी दिखाया है कि कैसे इन लड़कियों के परिवारों को उन्हें ढूंढने में कितनी मुश्किलें आती हैं और वहां के समाज में इनके लिए कैसे सबसे बड़ी मुश्किलें झेलनी पड़ती है। ये फिल्म इस विषय पर एक महत्वपूर्ण संदेश देती है कि हम सभी को एक दूसरे की भावनाओं और संस्कृतियों का सम्मान करना चाहिए। फिल्म के कुछ और ध्यान देने योग्य बातें। फिल्म में भगवान और अल्लाह के बीच कौन शक्तिशाली है, कई जगहों पर भ्रामक और बचकाने तर्क दिए गए हैं। आसिफा सोनिया बलानी जब दोजक, नर्क और हेलफायर का लॉजिक देती है तो अन्य किरदार शालिनी, निमाह, योगिता बिहानी, गीतांजलि, सिद्धि इदनानी जैसी नदानी भरी प्रतिक्रिया देती हैं। उससे हैरानी होती है। हिंदू धर्म के अलावा अन्य धर्मों में भी मरने के बाद का कॉन्सेप्ट स्वर्ग, नर्क और पुनर्जन्म है। डायरेक्टर सुदीप्तो ने यहाँ हिंदू लड़कियों को कमजोर और भोला जबकि मुस्लिम लड़की को चालाक और इस्लाम के प्रति वफादार दिखाया गया है। फिल्म द केरल स्टोरी बनाने का उद्देश्य। फिल्म the kerala story बनाने का मुख्य उद्देश्य था दर्शकों को एक ऐसी वास्तविकता दिखाना जो हमारे भारत देश के सबसे पढ़े लिखे लोगों के राज्य के रूप में जाने वाले केरल की है। यह एक ऐसी कहानी है जो हमारे महिलाओं के दुखद अनुभवों को दर्शाती है, जिसे देखकर आपके हृदय में असंख्य तस्वीरें उभरती हैं। फिल्म में ये बताया गया है कि कैसे महिलाएं अपने जीवन में इस्लाम में धकेली जाती हैं और उन्हें अपनी इच्छा के बिना मुस्लिम बनाया जाता है। फिल्म में ऐसे अनेक सीन हैं जिनसे हमें एक आंसू भरी कहानी देखने को मिलती है। फिल्म के डायलॉग ने मुझे गहरी आंखों से देखने को मजबूर कर दिया है। सीरिया, श्रीलंका सबके बम ब्लास्ट में केरल के लड़के मिलते हैं तब भी आपको सबूत चाहिए। ये डायलॉग एक ऐसी सच्चाई बताता है जो हमें उन लोगों के बारे में सोचने पर मजबूर कर देता है। आज के दौर में जहां कलाकारों की एक्टिंग से लेकर स्टोरी और संगीत तक सब कुछ सुंदरता का एक महत्वपूर्ण घटक होता है, उस दौर में द केरला स्टोरी फिल्म का प्रदर्शन देखकर मेरा मन खुशी से झूम उठा। इस फिल्म में adah sharma ने शालिनी उन्नीकृष्णन का किरदार निभाया है जो मुसलमान धर्म में कन्वर्ट होने के बाद फातिमा बा के रूप में जानी जाती है। उनकी एक्टिंग से लेकर साउथ एक्सेंट तक सब कुछ बेहद प्रभावी रहा है। इसके अलावा फिल्म में योगिता और सोनिया नाम के किरदार भी अदा किए गए हैं जिन्होंने अपने किरदारों को पूरी ईमानदारी से निभाया है। साथ ही बैकग्राउंड म्यूजिक और म्यूजिक भी फिल्म के मूड को बेहतर बनाने में मददगार साबित हुए हैं। मुझे यकीन है कि इस फिल्म को देखने के बाद लोग न केवल फिल्म के संदेश से प्रभावित होंगे, बल्कि इसकी सुंदर तस्वीरें और कलाकारों की बेहतरीन एक्टिंग भी उन्हें याद रहेंगे। हमारे देश में जिस चीज़ का ज़्यादा विरोध होता है, लोग उस चीज़ को देखने के लिए अलग ही प्रकार से उत्साहित हो जाते हैं। इसी प्रकार से केरल स्टोरी फिल्म को प्रतिबंध करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका भी दायर की गई थी।
परंतु सुप्रीम कोर्ट ने याचिका को खारिज कर दिया। इसलिए काफ़ी लोगों के मन में यह बात आ रही है कि क्या ये फिल्म वास्तव में बिना तथ्यों के बनाई गई है, अथवा क्या फिल्म वास्तव में केरल की सच्चाई से अवगत करवा रही है। इस प्रकार अगर आप वास्तव में केरल जैसे साक्षर राज्य में प्यार का झांसा देकर अथवा धमकी देकर धर्म परिवर्तन करवाना पॉसिबल है, इसकी सच्चाई जानना चाहते हैं तो आपको केरल स्टोरी फिल्म अवश्य ही देखनी चाहिए। फिल्म के मेकर के द्वारा ये दावा भी किया गया है कि उन्होंने फिल्म का निर्माण करने के लिए वास्तविक धर्म परिवर्तन के केस की रिसर्च की और तथ्यों के ऊपर फिल्म बनाई हुई है। फिल्म के निर्माणकर्ताओं के द्वारा इस बात का दावा किया जा रहा है कि तकरीबन बत्तीस हजार से भी अलग अलग धर्म और मजहब की लड़कियां केरल से गायब हो चुकी है, जिनमें से बहुत सी लड़कियां आतंकवादी ग्रुप I S I S में शामिल हुई थी और वहां पर उनकी मौत भी हो चुकी है। इस फिल्म के अंदर केरल की जिन लड़कियों की कहानी को दर्शाया गया है, उनकी पहचान का खुलासा नहीं किया गया है। हालांकि उनके बयान को अवश्य ही दर्ज किया गया है और उसी के आधार पर फिल्म का निर्माण किया गया। तो दोस्तों, movie review पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को ऑल पार सिलेक्ट कर ले। तो मिलते हैं एक नई कहानी में, तब के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। धन्यवाद।